Hello guys, welcome to our terrace garden. और आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपनी छत पे पालक कैसे उगा सकते हैं। आपको लेना है एक कंटेनर और उसमें करने हैं अपने दो छेद एक्स्ट्रा पानी निकलने के लिए, और छेद पे आपको रखना है पत्थर। हम यहाँ पे टाइल रख रहे हैं और उसको कवर किया है एक छोटे कपड़े से, जिससे कि एक्स्ट्रा पानी के साथ आपके कंटेनर की मिट्टी ना निकले। अब हम कंटेनर में डाल रहे हैं सूखे पत्ते और सूखे हुए पौधे। आप अपने गार्डन से निकले हुए पत्ते या घास या कोई पौधा जो मर गया है या आपने उसको उखाड़ दिया है, या कोई बेल जो आपने उखाड़ दी है या उसका सीज़न चला गया है, ऐसी चीज़ें आप सुखाकर और फिर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब हम डालेंगे मिट्टी और हमें मिट्टी डाल के अच्छे से फैला लेनी है कंटेनर में और उसको अच्छे से दबा देना है ताकि जो आपने मिट्टी से पहले सूखा हुआ मटेरियल डाला था वो अच्छे से नीचे सेटल हो जाए। मिट्टी डालने के बाद हम डालेंगे किचन वेस्ट। किचन वेस्ट के लिए आप फ्रूट्स या वेजिटेबल्स के छिलके यूज़ कर सकते हैं, और या फिर आप कोई सब्ज़ी है आपके घर में या फ्रूट है कोई जो सड़ गया है, हम वो सड़ी गली सब्ज़ियाँ और फ्रूट्स भी हम किचन वेस्ट में यूज़ कर सकते हैं। किचन वेस्ट डाल के उसको इवनली फैला लेना है और अच्छे से दबा देना है उसको। उसके बाद अब हम डालेंगे किचन वेस्ट के ऊपर मिट्टी। हमें मिट्टी से उसको अच्छे से कवर कर देना है। सूखे पत्ते और किचन वेस्ट के बाद आपको किसी भी तरह का खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। अब मिट्टी डालने के बाद आपका कंटेनर फुल हो गया है और अब हम इस पे डालेंगे पानी। हमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत हल्का हल्का डालना है, इतना कि हमारी जो ऊपर वाली लेयर है मिट्टी की वो अच्छे से भीग जाए। हम थोड़ा सा और वेट करेंगे जब तक ये पानी पूरी तरह सोख नहीं लेती मिट्टी, और जब ये पानी पूरा सोख लेगी मिट्टी उसके बाद हमने पालक के बीज छिड़कने हैं। बहुत हल्के हाथ से हमने पालक के बीज छिड़क देने हैं मिट्टी के ऊपर। और आपको लग रहा है कि आपके बहुत सारे बीज एक ही जगह पे गिर गए हैं तो आप उसको हाथ से अलग-अलग कर सकते हैं।
आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमने जो बीज है वो अलग-अलग रखे हैं। आपको भी इतने दूरी पे ही अपने बीज लगाने हैं। बीज छिड़कने के बाद हमने हल्के हाथ से थोड़ी-थोड़ी मिट्टी पूरे कंटेनर में डाल देनी है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है कि हमारे बीज बिल्कुल ही दब जाएं और वो पालक उग ही ना पाए। बहुत हल्के हाथ से हमने ऊपर ऊपर मिट्टी छिड़कनी है, पूरी तरह से डालनी नहीं है, सिर्फ हल्के हाथ से छिड़केंगे हम मिट्टी। जब एक बहुत पतली सी लेयर बन जाएगी हमारी सूखी मिट्टी की बीज के ऊपर, उसके बाद हमने हल्के हाथ से पानी छिड़क देना है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ इतना पानी डालना है कि जो अभी हमने हल्के हाथ से थोड़ी-थोड़ी मिट्टी डाली है ये गीली हो जाए। बस इतना ही करना है और उसके बाद आपने करना है वेट पालक के उगने का। तीन से चार दिन में पालक उगना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको यहाँ पे दस दिन का रिज़ल्ट दिखा देती हूँ। सेम कंटेनर में आप देख सकते हैं बहुत छोटे-छोटे पालक अभी यहाँ पे उगे हुए हैं। ये हमारे दस दिन का रिज़ल्ट है और ये जो रिज़ल्ट आप अभी देख रहे हैं ये रिज़ल्ट है हमारा बीस दिन का। तो बीस दिन के बाद आपको फुल ग्रोन पालक मिल जाएंगे जो आप हार्वेस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें and thank you for watching.